सब्सक्राइब कीजिए Healthy Khana चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट recipe सबसे पहले पाने के लिए। मित्रों नमस्कार, आप देख रहे हैं Healthy Khana. Healthy Khana में आज हम बनाने वाले हैं करेले की एक स्पेशल recipe. अगर आपको करेला पसंद नहीं है तो करेले की ये recipe आपको डेफिनेटली पसंद आएगी। अगर आप एक बार बनाएंगे इसे तो बार बार आप बना के खाना इसे पसंद करेंगे। आज हम बनाने वाले हैं karela bharwa। इसके लिए हमने चार करेले को लिए हैं, जिसे मैंने हाफ बॉईल कर लिया है। करेले ऐसे हों जो कि बहुत ज़्यादा पतले नहीं हों, उनके पेट थोड़े से फूले हो ताकि हम मसाले उसमें आराम से भर पाएँ। आधे टमाटर को हमने इस तरह छोटे टुकड़े में काट लिया है। चार पांच कलियां लहसुन के और आधे इंच अदरक का टुकड़ा। एक मीडियम साइज प्याज को छोटे टुकड़े में काट लिया है। धनिया पाउडर ले लिया हमने दो छोटी चम्मच, स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। सरसों लिया है हमने दो छोटी चम्मच, नींबू का रस लिया है हमने एक टेबल स्पून, दो तेजपात ले लिया हमने, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा ले लिया है हमने, आधी छोटी चम्मच हमने गरम मसाला ले लिया है और वन फोर्थ छोटी चम्मच हमने हींग लिया है। एक छोटी चम्मच हमने हल्दी पाउडर ले लिया है, जीरा पाउडर लिया है हमने एक छोटी चम्मच, दो मीडियम साइज टमाटर लिया है और दो मीडियम साइज प्याज को भी लिया है हमने। ये टमाटर और प्याज हम ग्रेवी में यूज करेंगे। इस तरह से हमने टमाटर और प्याज ले लिया। बेसिकली हमें अब क्या करना है, टमाटर और प्याज का पेस्ट बना लेना है और साथ ही लहसुन और अदरक का भी हमें पेस्ट बनाना है। उससे पहले करेले को हमें, करेले को काट के उसके बीज को खाली करना होगा अंदर से। आप देख लें इस तरह बीज से इसे काट देंगे। पहले तो करेले को हमने हाफ बॉयल पहले से कर रखा है, हाफ बॉयल कर लेंगे। ध्यान रहे पूरा ना पक जाए। और इस तरह से इसका बीज निकालेंगे हम। पूरा पक जाने से जब आप मसाले भरेंगे तो करेले के फटने का डर रहता है। इस तरह से इसका सारा बीज हम निकालेंगे सावधानी से, ताकि करेला फटे भी नहीं और उसके बीज जो है बिल्कुल वो अंदर के खाली हो जाए, ताकि हम मसाले उसमें आराम से भर पाएँ। इस तरह से सावधानी से ध्यान रखेंगे, बस करेले पूरे ना पकें। इस तरह से हमने खाली कर लिया इसे। तो सारे करेले को हम इस तरह से काट के हम खाली कर लेते हैं। सारे करेले को हमने इस तरह खाली कर लिया है। उसके सारे बीज हमने इस तरह संभाल के रखे हैं, इसको मैं यूज करने वाला हूँ। अब हमने एक ग्राइंडर जार लिया, इसमें सारे बीज को डाल देंगे, सरसों डाल देंगे इसमें, और साथ ही लहसुन और अदरक जो आपने रखा हुआ था वो भी इसमें डाल देते हैं।
इसमें हमने करेले का बीज, लहसुन, अदरक, सरसों डाल दिया। इस पर स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक भी डाल दें और थोड़ा पानी डाल दें, नमक, पानी, और इसे हम अब ग्राइंड कर लेते हैं। साथ ही टमाटर और प्याज को भी हम ग्राइंड कर लेते हैं अलग से। तो फिर मिलते हैं। इस तरह से हमने सरसों, करेले के बीज, नमक, अदरक, लहसुन का पेस्ट बना लिया है और प्याज और टमाटर का भी अलग से पेस्ट बना लिया हमने। अब आते हैं अपने प्रोसेस पे। कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया। कढ़ाई में लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून के आसपास हमने वेजिटेबल ऑयल डाल देते हैं हम। इसमें हमें करेले के मसाले को फ्राई करना है, क्योंकि भरने के लिए हमें मसाले चाहिए, तो मसाले को हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो ऑयल को गर्म होने दें। ऑयल हमारी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं, जितना हमने लिया था उसका आधा। जीरा चटक जाने के बाद इसमें अब टमाटर और प्याज जो छोटे टुकड़े में काट रखा था हमने वो डाल दें और इन सबको डाल के अच्छे से हम फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। प्याज यहाँ पे ऑप्शनल है इस जगह में, अगर आप चाहें तो ना भी डालें। इस तरह मध्यम आंच पे से चलाते रहें। प्याज का कलर चेंज हो चुका है तो इसमें हम एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डाल देते हैं और इन सबको अच्छे से चला देते हैं। और आंच मध्यम ही रहेगा ताकि मसाले हमारे जले नहीं। और हम इसमें पेस्ट डाल देते हैं जो हमने बना रखा था, सरसों, लहसुन, अदरक और करेले के बीज से बना रखा था जो, वो मसाले भी इसमें डाल दें और अच्छे से मिला दें। और इसे इस तरह कुछ देर तक भूनते रहेंगे जब तक कि कढ़ाई मसाला ना छोड़े। ध्यान रहेगा आँच मध्यम रहेगा इस प्रोसेस में ताकि मसाले हमारे जले नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाए। और इसे लगातार चलाते भी रहें। इस मसाले को हम करेले के अंदर भरने वाले हैं, तो इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे मध्यम आंच पे। इस तरह से देखेंगे आप मसाले का कलर भी चेंज हो गया है। लगभग तीन से चार मिनट तक हमने चलाया। नींबू का रस इसमें हमने डाल दिया, जो हमने नींबू का रस रखा था, और नींबू के रस के साथ अच्छे से इसे मिला देते हैं, बिल्कुल इस तरह से अच्छे से। अब इसके साथ ही हम गैस को बंद कर देते हैं और दूसरे बर्तन में मसाले को निकाल लेते हैं और इसे फिर हम भरेंगे। दूसरे बर्तन में इस तरह निकाल लेते हैं इसे। मसाले को हमने तैयार कर लिया है। अब हमें करेले के अंदर मसाले को इस तरह इस तरह स्टफ करना है। इस तरह से मसाले को स्पून के सहारे करेले के अंदर हमें भरना है।
इस तरह से सावधानी से भर दें, अच्छे से टाइट करके भरें ताकि जब हम ग्रेवी में इसे डालें तो ये इसके मसाले निकले नहीं और आपको एक सही टेस्ट मिले। दूसरी तरफ हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब इसमें हम करेले को इस तरह स्टफ करके फ्राई करना है हमें। तो सारे करेले को हम इस तरह से स्टफ कर लेते हैं। इस तरह से हमने सारे करेले को स्टफ कर लिया है। बचे हुए मसाले को हमने रख लिया है, इसे मैं ग्रेवी में यूज करने वाला हूँ। दूसरी तरफ कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। इसमें हम करेले को डीप फ्राई करने के लिए लगभग सात आठ टेबल स्पून के आसपास हम वेजिटेबल ऑयल ले लेते हैं। इसमें हमें बेसिकली डीप फ्राई करना है करेले को। तो ऑयल को गर्म होने देते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम सावधानी से इसमें एक एक करके करेले को हम डालते जाते हैं। ध्यान रहे आंच को हम अभी भी मध्यम ही रखेंगे ताकि हमारा करेला जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाए और वो जले नहीं बिल्कुल भी। तो मध्यम आंच पे इसे हम डीप फ्राई करने वाले हैं। तो सारे करेले को हम इस तरह से हमने डाल दिया। अब इसे मध्यम आंच पे हम डीप फ्राई करने वाले हैं। आंच को कम ही रखेंगे। थोड़ी देर बाद पलट पलट के देखते रहें। अगर इस तरह से कलर चेंज हो गया है करेले का तो इसे सारे करेले को इस तरह पलट दें और दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। सारे करेले को हम इस तरह से पलट लेते हैं। इस तरह से सारे करेले को हमने पलट लिया है। अब दूसरी साइड से भी इसे हमें फ्राई करना है। इस तरह से हमारा करेला चारों ओर से फ्राई हो चुका है। इससे अब हम निकाल लेते हैं। किसी अलग बर्तन में सावधानी से इसे निकाल लेते हैं। सारे करेले को निकाल लें। इस तरह से सारे करेले को हम निकाल लेते हैं। सारे करेले को इस तरह हमने निकाल लिया है और इसमें से हम एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लेते हैं। बाकी बचे ऑयल से हम ग्रेवी बनाएंगे। लगभग हमें डेढ़ से दो स्पून तेल रखा है इसमें। अब इसमें हम ग्रेवी बनाने का सारा मटेरियल डालते हैं। सबसे पहले इसमें जीरा डाल दें। जीरा के थोड़ा सा चटक जाने पे इसमें हींग पाउडर डाल देते हैं, तेज़पात डाल दें और सबको अच्छे से मिला देते हैं इस तरह से। बिल्कुल अच्छे से मिला दें इस तरह से। अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं। हल्दी पाउडर डालने के बाद एक बार इसे थोड़ा सा मिला दें ताकि हल्दी पाउडर थोड़ा सा फ्राई हो जाए।
अब इसमें हम प्याज और टमाटर का जो पेस्ट बना रखा था वो डाल दें और इसके साथ इसे हम फ्राई करने वाले हैं। अब इसे चलाते रहें। इसमें हम जीरा पाउडर डाल देते हैं और धनिया पाउडर डाल देते हैं। आपका जो बचा हुआ मसाला था, जो कि करेले में हमने स्टफ़ किया था, वो मसाले भी इसमें हम डाल देते हैं। डाल के अच्छे से मिला देते हैं और इसे मध्यम आंच पे चलाते रहेंगे, लगातार चलाते रहेंगे और स्वाद अनुसार नमक भी डाल देते हैं इसमें। सारे मिश्रण को अच्छे से हम चलाते रहेंगे, मिला देंगे पहले और चलाते रहेंगे मध्यम आंच पे। सिर्फ हमने अब गरम मसाले के पाउडर को बचा कर रखा है, गरम मसाला मैं बाद में डालूँगा। बाकी सारे मैंने मसाले डाल दिए हैं। इस तरह चलाते रहेंगे इसे, आंच मध्यम ही रहेगा, इसे चलाते रहेंगे ताकि सारे मसाले अच्छे से फ्राई हो जाए और एक अच्छी खुशबू उनकी हमारे पूरे किचन में फैल जाए। इस तरह से देखेंगे जैसा कि आप भी कढ़ाई मसाला छोड़ने लगा है। एक्स्ट्रा जो पानी था मसाले में वो निकल चुका है। लगभग थोड़ी देर, लगभग आधे मिनट तक और हम इसे भूनेंगे ताकि और थोड़ा सा ड्राई हो जाए मसाला। इस तरह से चलाते रहें इसे, इस तरह से बिल्कुल चलाते रहते रहना होता है इसे लगातार, ताकि मसाले अंदर से लगे नहीं। जैसा कि आप भी देख पा रहे होंगे कढ़ाई ने बिल्कुल मसाला छोड़ दिया है। अब इसमें हम ग्रेवी के लिए पानी डाल देते हैं। जितनी ग्रेवी चाहिए आपको उस हिसाब से आप पानी डालें। इस तरह से इसे मिला दें अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से मिला दें। इस तरह से इसे मसाले में अच्छे से पानी को हमने मिला दिया। अब गरम मसाला पाउडर भी इसमें डाल दें, गरम मसाले पाउडर के साथ भी मिला दें इसे। और सारे करेले को इसमें एक एक करके हम डाल देते हैं। अब करेले को हम धीरे चलाएंगे, अगर चलाना भी होगा तो तेज़ी से नहीं चलाएंगे, उससे उससे उसके मसाले निकलने लगेंगे। इस तरह से हमने सारे करेले को ग्रेवी में डाल दिया है। एक बार इसे हम थोड़ी देर के लिए हम ढक देते हैं ताकि मसाले की खुशबू अच्छे से करेले में आ जाए और साथ ही करेला जो बचा हुआ है वो पक जाए अच्छे से। हालांकि वो पक गया पूरा, लेकिन फिर भी थोड़ा सा और पक जाए। एक बार उबाल आ चुका है तो इसे हम निकाल लेते हैं। जैसा कि आप भी देख पा रहे हो karela bharwa हमारा बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार है। आप भी बनाएं और अपने अनुभव हमें अपने हमारे कमेंट में ज़रूर बताएं। डेफिनेटली अगर आप बनाएंगे तो आप दोबारा बनाना पसंद करेंगे, दोबारा खाना पसंद करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर इससे संबंधित कुछ जानना है तो हमारे कमेंट में हमसे ज़रूर पूछें। धन्यवाद।